नमस्कार मैं निर्मला बोल रही हूँ जफर प्रिभिहार से मेरा प्रस्ण है कि क्या पूजा करना ही भक्ती है अगर नहीं तो फिल भक्ती का पूरा स्वरूप क्या है देखो निर्मला पहले भी हमने बताया है कि भक्ती जो है ना हमारे सब के अंदर होती है और जो पूजा पाठ है ये भी भक्ती है और भगवान का नाम लेना ये भी भक्ती है लेकिन इसको हम अलग-अलग तरह से क्लासिफिकेशन कर देते हैं मतलब अलग-अलग तरह से बर्णना करते हैं कि कितने तरह की भक्ती है अगर ऐसे देखा जाए तो अलग-अलग बर्णन है लेकिन मैं तुम्हें बताती हूँ जो आसान तरीका है वो एक है साधन भक्ती और एक हो गया रागनुगा भक्ती जैसे कहते हैं एक है सकाम भक्ती ए वह भी हम लोग दीप दूप अडवच्य करते हों उसको कहते हैं हमारा साधम भक्ती और उसको तुम सकाम भक्ती भी कह सकते हो लेकिन जो निश्काम भक्ती है जो रागा नगा भक्ती है ओ है जैसे भाव से भक्ती, मन से भक्ती है जरूरी नहीं है कि situação पूजा बंदे कर रहे ह उसके बाद उनको प्रशाद दे रहे हो, उनके बाद दीप दूप दे रहे हो, यह सब दे रहे हो, तभी पूजा हो रहा है, नहीं है, अगर भाव से भक्ती है, तो तुम भगवान का नाम ले रहे हो, वही भक्ती है, और बिल्कुल सुद्ध मन से इधर उधर की विचार ना क अगर हम भगवान का नाम लेते हैं, नीरंतर लेते हैं और हर टाइम, जैसे हम कुछ काम भी कर रहे हैं, तो मन भगवान में ही लगा है, हम अपने हाथ से पेर से काम जरूर कर रहे हैं, लेकिन मन भगवान में लगा है, अगर ऐसा है, तो वो है भगवान की तरफ निश्काम भ भगवान को फूल चड़ाओ, यह सब हम बच्पन में घर में ही सिखे होते हैं, लेकिन दीरे दीरे जब भगवान की तरफ आ सकती होता है, भगवान की तरफ प्रेम बढ़ता है, तो यह रागानुगा भक्ती में पहुंच जाता है, और जब रागानुगा भक्ती बहुती कुछ है इने, Hare Krishna